बारतिय सिनिमा में सबसे चर्चित है बॉलिवूड इंडिस्ट्री जिसमें हर अभिनेता एक बार काम करना तो जरूर चाहता है दुनिया में आज के समय में बड़ी इंडिस्ट्री बॉलिवूड को माना जाता है जिसमें कई बड़े स्टार काम करते हैं और उनकी पॉपुलरिटी पूरी दुनिया में बेहद है जब फिलमे हिट हो जाती है तो अभिनेताओं की डिमांड भी बड़ी हो जाती है और उनमें कही न कहीं घमंड भी आ जाता है आज हम आपको बताएंगे बॉलिवुड के पांच सबसे घमंडी एक्टर, जिन्हें लोग घमंडी कहते हैं लेकिन फिर भी उनकी फिल्मों का बेसबरी से इंतिजार करते हैं और सबसे सक्षल बनाते हैं बॉलिवुड के पांच सबसे घमंडी एक्टर 1. शारो खान बलेवुड के बाद शार शारो खान को रोमांस का किंग भी कहा जाता है ये इंडिस्ट्री के सबसे अमीर अभिनेता माने जाते हैं जिनकी लोकप्रियता इंटरनाशनल लेवल की है शारोख खान को घमंडी अभिनेता की कैटेगरी में इसलिए रखा जाता है क्योंकि जिस समय फिल्म निर्देशक सेट पर बुलाते हैं वे कभी समय पर नहीं पहूंचते उनकी वज़े से कई बार फिल्म की शूटिंग हुए बिना पैक अप करना पड़ता है 2. आमिर खान बलेवुड के मिस्टर परफिक्शनिस्ट कहे जाने वाले आमिर खान को स्वभाव से सबसे धरियां दिल अभिनेता समझने वालों को बता दें कि आमिर भी घमंडी अभिनेता में से एक है आमिर को घहमंडी अभीनेता इसलिए कहा जाता है क्योंकि कई बार ऐसा हो चुका है कि निर्देशक के मताबिक आमिर नहीं चलते हैं और कभी कभी निर्देशक को अपने अनुसार चलाते हैं आमिर खान के घमंडी बोलने की एक और विज़र यह भी है कि साल में सिर्फ एक खी फिल्म करते हैं और बाकी निर्देशकों की फिल्म करने से इमकार कर देते हैं. 3. रितिक रोशन को भी घमंडी के नाम से जाना जाता है। ऐसा इसलिए क्योंकि सल्मान खान के गुस्से से सभी वाकिफ हैं और इस सभी बेहत डरते भी हैं। जब कोई काम सल्मान के अनुसार नहीं होता है तो वे को स्टार्स पर चिला पड़ते हैं। लोगों का ऐसा मानना है कि सल्मान खान अपने घमंड की वजह से ही अपने प्यार को खो चुके हैं 5. कपिल शर्मा कॉमेडियन कपिल शर्मा ने साल 2015 में बॉलिवुड में एंट्री ली थी जिसके बाद कपिल शर्मा का भी नाम और पॉपुलेरिटी वेहत बढ़ गई कपिल को घमंडी इसलिए कहा जाता है क्यूंकि वे भी बहुत गुसा करते हैं और अपने को स्टार से अच्छे से बात नहीं करते पिछले कुछ समय पहली कपिल शर्मा ने एक प्यूज इंकर से गाली गवलोज करने की जिसके बाद लोगों हें भी गमंडी समझने लगे थे